नमस्कार, मैं मुमताज अब्दुल लड़का और आप देख रहे हैं TV DVAPARA. गुमनाम सफर पे हो, गुमनाम से घर में हो, गुमनाम निशा बाकी, गुमनाम शहर में हो, गुमनाम से है लोग यहाँ, गुमनाम सी बस्ती है, गुमनाम किनारे है, गुमनाम से कश्ती है, गुमनाम ही था बचपन, गुमनाम जवानी है, गुमनाम योद्धाओं की गुमनाम सी कहानी है। ये जो कुछ पंक्तियां मैंने अभी आपको सुनाई, उसे सुनाने का मकसद बस इतना था कि आज हम भारतीय इतिहास के उस योद्धा के बारे में बात करेंगे जिनके साथ ना इतिहास ने न्याय किया ना ही इतिहासकारों ने। उनके वंशजों ने भी उन्हें याद नहीं किया या यूं कहे उन्हें याद करने नहीं दिया गया। भावी पीढ़ियों को उस महावीर के बारे में हम बताना चाहते हैं ताकि आने वाली पीढ़ियां हम पर यह आरोप ना मढ़े कि हमने भी उन्हें भुला दिया जिन्होंने हमारे लिए खुद को मिटा दिया। दोस्तों, इंडियन हिस्ट्री के इस एपिसोड में हम आज बात करेंगे भारत के alexander lalitaditya muktapida की, एक ऐसे कश्मीरी सम्राट की जिन्हें कश्मीर को देश के अलग रखने के लिए जानबूझकर भुला दिया गया। भारत का वो महान सम्राट जिन्होंने मध्य एशिया के देशों और चीन तक विजय प्राप्त की, लेकिन नेहरू इतिहासकारों ने हमें सिर्फ पराजय का इतिहास पढ़ाया। अब ऐसी गलतियों को सुधारने का समय आ गया है। आइए आपको बताते हैं कश्मीर के शूरवीर राजा ललितादित्य की कहानी, जिनके डर से 300 साल मुस्लिम आक्रांताओं का साहस नहीं हुआ कि उनकी धरती पर कदम रख पाए। 8वीं शताब्दी के कश्मीर के सूर्यवंशी सम्राट lalitaditya muktapida एक ऐसे महान और शूरवीर राजा थे जिन्होंने तिब्बत से लेकर द्वारिका तक, उड़ीसा के सागर तट से दक्षिण तक, पूर्व में बंगाल, पश्चिम में विदिशा और मध्य एशिया तक अपने राज्य का परचम फहराया था। उसकी सेना की धमक ईरान तक जा पहुंची थी। इस वीर राजा ने पीकिंग यानी वर्तमान चीन तक को जीत लिया था। लेकिन वामपंथी इतिहासकारों ने ऐसे महान राजाओं के इतिहास को जानबूझकर छिपा दिया।
कश्मीर के सिकंदर कहे जाते हैं सम्राट ललितादित्य। विदेशी इतिहासकारों ने सूर्यवंशी सम्राट lalitaditya muktapida को कश्मीर का सिकंदर कहा है। कश्मीर की धरती के शूरवीरों ने कभी विदेशी आक्रमणकारियों और उनके शस्त्रों के सामने शीश नहीं झुकाया। कश्मीर का जिक्र महाभारत युद्ध में भी देखने को मिलता है। कश्मीर का ज्ञात इतिहास संस्कृत के राजतरंगिणी नामक महाग्रंथ में उपलब्ध है। राजतरंगिणी का एक श्लोक है,
विजीयते पुण्यबलैर्बरीयतु न शस्त्रिणां परलोकात् ततो भीतिर्यस्मिन् निवसतां परम्।
इस श्लोक का अर्थ है कि कश्मीर पर शस्त्रों से नहीं, केवल पुण्य से विजय प्राप्त की जा सकती है। वहां के निवासी केवल परलोक से भयभीत होते हैं, न कि शस्त्रधारियों से। ईरान तक जीत हासिल की सम्राट ललितादित्य ने। राजतरंगिणी के अनुसार 8वीं शताब्दी के सबसे शक्तिशाली सूर्यवंशी सम्राट ललितादित्य ने भारत के कई राज्यों और मध्य एशिया तक फतह हासिल कर ली थी। सम्राट ललितादित्य कारकोटक वंश के सबसे शक्तिशाली हिंदू शासक थे। ललितादित्य ने कश्मीर में परिहासपुर नगर बसाया था। उन्होंने अपने पराक्रम और साहस से तिब्बतियों, कंबोजों और तुर्कों को रणक्षेत्र में पराजित किया था। विद्वानों के संरक्षक थे ललितादित्य। सम्राट ललितादित्य की सर्वश्रेष्ठ उपलब्धि थी कन्नौज नरेश यशोवर्मन पर जीत। कन्नौज के राजा यशोवर्मन को हराने के बाद उसके दरबारी संस्कृत कवियों भवभूति और वाक्पति राज को ललितादित्य ने कश्मीर बुलाकर अपने दरबार में स्थान दिया। सम्राट ललितादित्य ने अपने सैन्य अभियान से बंगाल, बिहार, उड़ीसा तक अपने साम्राज्य का विस्तार किया। उनकी सेनाओं का कूच गुजरात, मालवा और मेवाड़ तक सफलतापूर्वक आगे ही आगे बढ़ता गया। ललितादित्य के इन सफल युद्ध अभियानों के कारण भारत ही नहीं समूचे विश्व में कश्मीर की धरती के पराक्रमी वीर सम्राट ललितादित्य का नाम यशस्वी हुआ। दक्षिण तक विजय प्राप्त करने के बाद सम्राट ललितादित्य उत्तर के ऊंचे शिखरों को नापने के बेचैन थे। कश्मीर उस समय सबसे शक्तिशाली राज्य बन चुका था। सम्राट ललितादित्य ने कश्मीर की उत्तरी सीमाओं पर स्थित क्षेत्रों की तरफ अपना विजय रथ दौड़ाना शुरू किया।
इस अभियान में भारत से चीन तक के कारवां मार्गों को नियंत्रित करने वाली काराकोरम पर्वत श्रृंखला के सबसे अगले स्थल तक उनका साम्राज्य फैला था। दरअसल 8वीं सदी के शुरू होते ही अरबों का आक्रमण काबुल घाटी को चुनौती दे रहा था। इसी दौरान सिंध के रास्ते से मुस्लिम शक्तियां उत्तर की ओर बढ़ने का प्रयास कर रही थी। जिस समय काबुल और गांधार का शाही साम्राज्य इन आक्रमणों में व्यस्त था, ललितादित्य के लिए उत्तर दिशा में पांव जमाने का एक सुंदर अवसर था। अपनी विजयी सेना के साथ ललितादित्य तुर्किस्तान की ओर बढ़े। ललितादित्य के मार्गदर्शन में कश्मीरी सेना ने मध्य एशियाई नगरों पर विजय प्राप्त कर ली। ललितादित्य की सेना की पदचाप अरण्यक यानी आज के ईरान तक पहुंच गई थी। सम्राट ललितादित्य ने कश्मीर पर आक्रमण करने वाले अरब हमलावर मोमिन के विरुद्ध 4 बार युद्ध लड़े और चारों बार उसे हराया। ललितादित्य ने चीन की राजधानी पीकिंग, वर्तमान बीजिंग को भी जीता और 12 वर्ष के पश्चात कश्मीर लौटे। 733 ईस्वी में ललितादित्य ने चीन में अपना दूत मंडल भेजा और 12 वर्ष के पश्चात कश्मीर लौटे। 733 ईस्वी में ललितादित्य ने चीन में अपना दूत मंडल भेजा। विजेता होने के साथ ही राजा ललितादित्य एक महान निर्माता भी था। उनके शासनकाल में व्यापार, चित्रकला, मूर्तिकला के क्षेत्रों में विशेष प्रोत्साहन और सुविधाएं दी गई। ललितादित्य एक सफल लेखक और वीणा वादक भी थे। धार्मिक दृष्टि से उदार होने के कारण सम्राट ने कई बौद्ध मठों और हिंदू मंदिरों का निर्माण करवाया। उनके शासनकाल में ही सूर्य का प्रसिद्ध मार्तंड मंदिर भी बना। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले के खोराबल गांव में मार्तंड सूर्य मंदिर के खंडहर आज भी मौजूद है। lalitaditya muktapida का शासनकाल 724 से 761 ईस्वी तक रहा। उनका 37 वर्षों का राज्य उसके सफल सैनिक अभियानों, उसके अद्भुत कला, कौशल, प्रेम और विश्व विजेता बनाने की उनकी ख्वाहिश से पहचाना जाता है। नमस्कार।
TV DVAPARA संभवामि युगे युगे। अगर ये प्रोग्राम आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। TV DVAPARA के प्रोग्राम्स को हमेशा देखने के लिए सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं।